नमस्कार, मैं हूं ब्रजेश कुमार सिंह और आप देख रहे हैं b news. आपको बता दें, उत्तर प्रदेश सरकार जहां पैसा पानी की तरह बहाती है लोगों की सुरक्षा के लिए, लोगों की स्वास्थ्य के लिए। लोग स्वस्थ होंगे तभी उत्तर प्रदेश खुशहाल रहेगा, उत्तर प्रदेश का विकास होगा, जिसके लिए करोड़ों रुपए स्वास्थ्य विभाग लगाता है लोगों के इलाज के लिए, तमाम सुविधाएं के लिए तमाम योजना लाई जाती हैं। इस समय मैं मौजूद हूँ देवरिया जनपद के खजूरी गांव में और आप हमारे पीछे देख सकते हैं कि जो यहाँ पर आपको खंडहर दिख रहा है, ये खंडहर नहीं, एक नया अस्पताल है। ये नया अस्पताल बन गया है और इसे बने हुए जो स्थानीय लोग हैं उनका कहना है कि इस अस्पताल को उन्हें सात साल हो गए, लेकिन यहाँ तक कोई डॉक्टर नहीं आया, औपचारिक रूप से इस अस्पताल का उद्घाटन भी नहीं हुआ है, लेकिन ये अस्पताल अब खंडहर में तब्दील होता नजर आ रहा है। आप हमारे पीछे साफ देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर खरपतवार जो भी झाड़ियाँ हैं और जम गई हैं और ये पूरी तरह से जर्जर है। इसे यूँ कहा जाए कि सरकारी धन का बर्बादी हो रहा है तो झूठ नहीं होगा, क्योंकि इस अस्पताल से चालू होने से बीस गाँव से ज़्यादा लोगों को सुरक्षा मिलता, उन्हें इलाज के लिए जिला अस्पताल का रुख नहीं करना पड़ता, प्राइवेट अस्पतालों में नहीं जाना पड़ता, वहाँ उनके गांव में, उनके गांव के आसपास ही इस अस्पताल में उनका इलाज हो जाता। लेकिन कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग की ये बड़ी लापरवाही है कि आज यहाँ पर जो है कि अस्पताल बनकर करोड़ों रुपए का अस्पताल बनकर तैयार हो गया है, लेकिन इसकी कोई सुध लेने वाला नहीं है, ना ही इसे चालू करने वाला। स्थानीय लोग, गांव के लोग जो हैं उनका बार बार यही कहना है कि अगर अस्पताल चालू हो जाए तो हम लोगों को कभी भी तबीयत ख़राब हो तो यहाँ से इलाज होगा, अच्छी सुविधाएं मिलेंगी। एक तरफ जहाँ देश में कोरोना वायरस से बचने के लिए तमाम स्वास्थ्य विभाग पैसा लगा रहा है, स्वास्थ्य विभाग को बेहतर किया जा रहा है, वहीं एक बना हुआ अस्पताल आज खंडहर में तब्दील हो रहा है। आखिर इसका जवाबदेही किसे तय किया जाएगा? आखिर क्यों इस करोड़ों रुपए की लागत से बना इस खजूरी खजूरी गांव के अस्पताल को खंडहर में तब्दील कर दिया जा रहा है? देखिए इस विशेष रिपोर्ट को। कोरोना वायरस के आने के बाद केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार स्वास्थ्य व्यवस्था पर काफ़ी ध्यान दिया और उत्तर प्रदेश सहित देश में जगह जगह स्वास्थ्य व्यवस्था को बेहतर किया भी गया। लेकिन देवरिया जनपद की विधानसभा रामपुर कारखाना के खजूरी ग्राम पंचायत में एक ऐसा स्वास्थ्य केंद्र जहां करोड़ों की लागत से बना दिया गया, लेकिन आज यह उच्च अधिकारियों की राह देख रहा है कि कब उच्च अधिकारी आए और इस अस्पताल की उद्घाटन की जाए, यहाँ लोगों की इलाज की जाए। आप देख सकते हैं कि ये सरकारी धन से बना करोड़ों रुपए की लागत से, लाखों रुपए की लागत से यह सरकारी अस्पताल उद्घाटन की राह देख रहा है कि कब यहाँ डॉक्टर बैठेंगे और यहाँ के आसपास के 20 से 30 गांव के लोगों का उपलब्ध होगा इलाज। लेकिन ये तस्वीरें साफ आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये बनकर तो तैयार हो गया, लेकिन अब धीरे धीरे यह अस्पताल खंडहर में तब्दील होते जा रहा है, क्योंकि यहाँ ना तो डॉक्टर आते हैं और ना ही स्वास्थ्य विभाग के जिम्मेदार अधिकारी इसकी सुध लेने आते हैं कि ये करोड़ों की लागत से बन गई अस्पताल, इसमें इलाज होगा या नहीं। वहीं देख सकते हैं किस तरह से अस्पताल वीरान पड़ा हुआ है और जिम्मेदार अधिकारी चैन के नींद सो रहे हैं, क्योंकि उन्हें एसी में रहना है और जो गरीब जनता इलाज के लिए दर दर भटक रहा है, लेकिन ये करोड़ों की लागत से बना अस्पताल चालू नहीं हो रहा है। आप साफ तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से बनकर तैयार है और इनकी भवन जर्जर भी हो रही है, लेकिन जिम्मेदार अधिकारी इस पर ध्यान नहीं दे रहे। जिनकी खिड़कियां भी टूट रही हैं, जो अंदर टाइल्स लगा वो भी टूट रहा है। लेकिन ये रामपुर कारखाना के अंतर्गत खजुरी ग्राम पंचायत में लगा यह अस्पताल आज भी उच्च अधिकारी और डॉक्टरों का राह देख रहा है। यहाँ के लोगों का सपना अधूरा ही रह गया। जब ये अस्पताल का निर्माण शुरू हुआ तो लोगों को लगा कि उनके घर में उन्हें इलाज मिलेगी, लेकिन उन्हें क्या पता था कि यह भी अधिकारी और नेताओं की केवल बाचकी ही रह जाएगी, केवल अस्पताल ही बन जाएगा, लेकिन जो मुख्य सुविधाएं हैं यहाँ पर उपलब्ध नहीं होगा, लोगों का इलाज नहीं होगा। आइए सुनते हैं इस संबंध में इस गांव के रहने वाले लोगों का क्या कहना है। ये बताइए, ये अस्पताल बनकर तैयार हो गया है, चालू हुआ कि नहीं?
देखिए, ये तो विगत सात सालों से बन के तैयार ही कह लीजिए, और तैयार भी क्या कहेंगे, जो देख ही रहे हैं, ये जो खिड़की वगैरह है इसमें सब जानवर परिंदे मरे हुए हैं, ये शीशे टूटे हुए हैं। आ, लेकिन अब सरकार की लापरवाही नहीं कहेंगे, सरकार के जो लोग हैं उनकी लापरवाही कहेंगे कि आज तक इसका निरीक्षण करने कोई नहीं आता है, इसके संचालन के बारे में भी कोई सोचने नहीं आता है। इसलिए हमारे यहाँ हॉस्पिटल से जो बीसों गांव सटा हुआ है, सब लोग बहुत दुखी हैं, दिल से दुखी हैं।
इस ये अस्पताल किस गांव में बना हुआ है?
ये अस्पताल ग्राम सभा मंगराइच में एक ये खजूरी आता है, खजूरी वहाँ पे बना हुआ है।
आप लोग ग्रामीण हैं, यहाँ पर कभी डॉक्टर आए कि नहीं, कोई अधिकारी जिले से आया कि नहीं इसका निरीक्षण करने के लिए?
देखिए, अभी तक तो हम विगत चार सालों से गांव में रहते हैं, हमने कभी नहीं देखा कि कोई प्रशासनिक अधिकारी या डॉक्टर यहाँ अस्पताल में आए हों या बैठे हों। इस तरह के लोग अगर आएंगे तो लोग चारों तरफ से कहते कि ठीक है, कोई प्रशासनिक लोग आ रहे हैं, हो सकता है चंद दिनों में अस्पताल चालू हो जाए।
चुनाव में तो तमाम नेता बड़े वादे कर रहे थे कि हम स्वास्थ्य से लेकर सड़क, बिजली, पानी जो भी सुविधा है उसको मुहैया कराएंगे, लेकिन अब नेता इस संबंध में क्या कह रहे हैं?
देखिए, नेता के लिए हम लोग यही सोचते हैं, नेता से हम लोगों की यही उपेक्षा रहती है कि जो मूलभूत सुविधा है, बिजली है, पानी है, सड़क है, स्वास्थ्य संबंधी जो सुविधा सरकार दे रही है, ये हमारे जो प्रतिनिधि हैं ये सदन में उठाएं या अपने विधानसभा के लिए कहें तो हमारे रामपुर कारखाना विधानसभा के जो हमारे माननीय विधायक सुरेंद्र चौरसिया जी हैं, उनसे भी हमने विनती किया है कि देखिए हमारे क्षेत्र के लिए, हमारे गांव के लिए एक सरकार ने सौगात दिया, तो सर कहे कि ठीक है, वो भी बात इसको ऊपर तक पहुंचाए हैं। अब देखिए कब तक सरकार के लोग जगें या सरकार उनको जगाए।
ठीक है, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मोहम्मद जमीरुद्दीन सिद्दीकी है। मैं खजूरी ग्राम सभा का ही रहने वाला हूं और मैं अल्पसंख्यक मोर्चा मंडल अध्यक्ष बैकुंठपुर का हूं।